गोरखपुर आईटीएम गीडा के छात्रों ने सेना की रक्षा के लिए डिवाइस का निर्माण किया है। अब सेना के जवान कैंपों में चैन की नींद सो सकेंगे। कैंपों में रह रहे जवानों को आतंकी हमलों से डिवाइस सुरक्षित करेगा, जिसे smart anti attack army camp का नाम दिया गया है। कैंप में रहे आर्मी के जवान पहले से ज्यादा सुरक्षित रहेंगे। इस डिवाइस में छात्रों ने कैमरा लगाया है, जो कि 360 डिग्री पर घूमते हुए आतंकियों पर नजर रखेगा। आतंकी जैसे ही इसकी रेंज में आएँगे, एंटी आर्मी कैंप डिवाइसेस में लगे अत्याधुनिक गन उन पर फायर करना शुरू कर देगा और कैंप में सो रहे आर्मी के जवानों को तुरंत सूचना भी मिल जाएगी, क्योंकि इसमें लगा अलार्म भी बजना शुरू हो जाएगा। वहीं छात्रों का कहना है कि इसका मुख्य उद्देश्य अंधेरे और कैंप में रह रहे जवानों को आतंकी व नक्सली हमलों से सतर्क करना है। यह डिवाइस ऑटोमेटिक रूप से फायर करने में सक्षम होगा। डिवाइस में सेंसर के वीडियो रिसीवर के अंदर लगाए गए हैं और बाहर भी लगाया गया है। इसमें छोटे-छोटे ट्रांसमीटर भी लगे हुए हैं। इसमें इलेक्ट्रॉनिक सोलर गन भी लगाया गया है। इसके माध्यम से कैंप के अंदर से ही दुश्मन पर फायर किया जा सकेगा। इसके अलावा रिमोट सिस्टम से भी गोलियां चलाया जा सकता है, जिसको तैयार करने में 15 दिन का समय और कई प्रकार के डिवाइस और उपकरण का इस्तेमाल किया गया है। इस संबंध में Gorakhpur News से बात करते हुए आईटीएम गीडा के छात्र दीपू कुशवाहा ने कहा।
करो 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 करो। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दीपक कुशवाहा है और मैं आईटीएम कॉलेज के गीडा के गोरखपुर का छात्र हूँ। और हम लोगों ने कुछ दिन पहले देखा कि जो जम्मू कश्मीर में हमला हुआ था आर्मी कैंप पे, जैसे आर्मी के जवान अगर अंदर सो रहे हो चाहे कुछ अपना काम कर रहे हो तो नक्सली अटैक हो जाता है और आर्मी के जवानों पे आतंकी हमला हो जाता है। इससे हम लोग ने सोचा और अपने कैंपस में अपने सर लोग से बात किया और हम लोग ने एक कैंप बनाने का सोचा, जिसका हम लोग ने एक कैंप बनाया जिसका नाम है anti army attack camp, smart army camp, जिसके तहत हम लोग ने ये बताया कि इस आर्मी इसमें अगर कोई इसको स्मार्ट पूरी तरह से हम कैंप को स्मार्ट बनाया और इससे हमने पूरे जवानों को सुरक्षित करने का एक निर्णय लिया, जिसे हमने इसमें बहुत सारे फीचर्स लगाए हैं, स्मार्ट फीचर्स लगाए हैं। और हमने ये किया कि इसमें एक पूरे गन भी लगाया, दो गन है, एक बैरल, एक बैरल मल्टी बैरल गन है और उस गन के तहत हम लोग हम लोग अप डाउन उसको कर सकते हैं और फायर भी कर सकते हैं। और एक ऊपर लगाए जो 360 पे मूव करके हम लोग फायर कर सकते हैं। और हम इसमें हमारा मेन मोटिव ये है कि आर्मी के जवानों को सुरक्षा प्रदान करना, और सुरक्षा इस इस तरह से करना है कि जैसे कोई भी अगर कैंप की तरफ आ रहा है तो हम लोग पहले ही डिटेक्ट कर लेंगे उसको कि कोई भी कैंप की तरफ आ रहा है, और आर्मी के जवानों को पता चल जाएगा कि कोई आ रहा है तो उसको कैमरे में देख करके और उसको देख लेंगे कि कौन है, उसके हिसाब से हम लोग हमला भी कर सकते हैं। और हम लोग ने इसमें एक रिमोट से भी इसको कंट्रोल करने का किया है, और रिमोट है कि इसको हम कहीं भी अगर अटैक होता है तो हम बाहर चले जाएंगे यहाँ रिमोट को लेकर के, और रिमोट से हम लोग इसको कंट्रोल कर सकते हैं।